स्टूडेंट, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। हाजिर हूँ MF Englishcenter से। तो आज जो हमारी एक्सरसाइज है वो है एक्सरसाइज नंबर 6 और जो ये यूनिट है वो है 5.1 और जो ये चैप्टर है वो है health problem cause by mosquitoes. तो स्टूडेंट एक्सरसाइज नंबर 6 शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि मैं एक्सरसाइज नंबर 1 से लेकर एक्सरसाइज नंबर 5 तक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, तो अगर आपने वो नहीं देखी है तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। और मैं चैप्टर पे भी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, तो वो अगर आपने नहीं देखी तो वो भी देख लीजिएगा। और स्टूडेंट मैं आपको साथ ही साथ ये बात भी कहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि आपका सब्सक्राइब करना हमारे लिए एक रिवॉर्ड होता है और हमें इस बात का एहसास दिलाता है कि हाँ, हमारी बात जो है वो बच्चों तक पहुँच रही है। तो स्टूडेंट सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और अगर आपकी कोई क्यूरी हो, कोई डिफ़िकल्टी हो, या आपको कुछ पूछना हो, या आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए हो, तो आप जो है हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर आ रहा होगा और अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहें हमारे कोचिंग के मुतालिक तो भी कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर आ रहा होगा। तो चलें स्टूडेंट, सबसे पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ते हैं, उसके बाद जो है अपनी एक्सरसाइज को प्रॉपरली स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट एक्सरसाइज में जो आपको इंस्ट्रक्शन दी हुई है वो ये दी हुई है कि read the text and complete the following table in your notebooks. देखें स्टूडेंट, यहाँ पर जो है कहा जा रहा है कि आपने जो है टेक्स्ट पढ़ना है, यानी आपने जो चैप्टर पढ़ा है ये उसी से रिलेट करता है। आपको जो है चैप्टर में मुख्तलिफ डिजीज़ के बारे में बताया गया था, जो आपको डिजीज़ दी हुई थी यहाँ पर जो है आपने वो डिजीज़ को मेंशन करना है। उसके बाद आपने जो है यहाँ पर बताना है कि वो कैसे फैलती हैं, यानी जो आपने चैप्टर में डिजीज़ पढ़ी थी सारी, मलेरिया, चिकनगुनिया और जो डेंगू, ये सब पढ़ा था आपने, इधर उसे लिखना है वन बाय वन, 3 कॉलम दिए हुए हैं। उसके बाद जो है आपने ये बताना है कि ये बीमारियाँ कैसे फैलती हैं। उसके बाद आपने ये बताना है कि ये ऑर्गन पे, यानी कौन से जिस्म के हिस्से पे असर करती है, कौन से सेल पे असर करती है हमारे, और क्या इसके जो है नुकसानात हैं, और साथ ही साथ सिम्टम्स बताने हैं। देखिए आपको ये बात बताई गई थी कि इन तमाम के सिम्टम्स जो है वो एक, एक जैसे हैं, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो कि अलग-अलग हैं, तो वो भी जो है आपने तमाम बीमारियों के साथ बताने हैं, ताकि खुदा ना खास्ता किसी को कोई बीमारी हो जाए तो जो है आपको इसके बारे में इल्म हो थोड़ा बहुत। तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आप जो है इंस्ट्रक्शन समझ गए होंगे कि जो आपने चैप्टर पढ़ा है ये उसी से रिलेट करता है। तीन जो आपको बीमारियाँ दी हुई थी बस उसके जो है आपने नाम लिखने हैं, किस तरह फैलती है ये बताना है, और किधर किधर जिस्म पे असर करती है ये बताना है, और क्या इसके सिम्टम्स हैं, यानी अगर खुदा ना खास्ता किसी को बीमारी हो तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये कौन सी बीमारी है, यानी उसके क्या जो है साइन होंगे, क्या सिम्टम्स होंगे। तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। खोल के जो एक्सप्लेन करने का मतलब ये होता है कि ताकि आप जो है अच्छी तरीके से समझ पाएँ, और जब प्रैक्टिकल लाइफ में जो है आपके सामने ये सिचुएशन पेश आए तो आप बहुत अच्छी तरीके से इसे हैंडल करें और इसे बहुत अच्छी तरीके से लेके चलें। तो स्टूडेंट हमारी अप्रिसिएशन ये है कि आप जो है हमारे लिए कमेंट करें और हमारा जो पैगाम है वो आगे बच्चों तक पहुँचाएँ, यानी शेयर करें। तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। तो चलें आप एक्सरसाइज को शुरू करते हैं।
देखें स्टूडेंट, आपको जो है वो चार्ट नज़र आ रहा होगा, जैसा कि आपको बुक में दिया हुआ था बिल्कुल उसी तरह से चार्ट बनाया गया है। डिजीज़ लिखी है, सोर्स ऑफ ट्रांसमिशन लिखा गया है, ऑर्गन, सेल अटैक और सिम्टम्स। तो बिल्कुल वैसा ही जो है चार्ट बनाया गया है। तो सबसे पहली जो डिजीज़ हमने लिखी है वो लिखी है मलेरिया, यानी मलेरिया यानी ये तमाम डिजीज़ जो हैं वही मच्छर के काटने से फैलती हैं, लेकिन मलेरिया किस तरह फैलता है सबसे पहले आपने ये बताना है। उसके बाद जो है ये किधर किधर आपको नुकसान पहुँचाता है, यानी जिस्म के किस हिस्से पर आपको नुकसान पहुंचाता है ये बताना है। उसके बाद इसके साइन और सिम्टम्स क्या है ये बताना होगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि मलेरिया कैसे फैलता है। Malaria is transmitted by plasmodium. देखिए मैंने आपको जैसा कि बताया था कि मलेरिया एक ऐसा इंसेक्ट है, यानी एक ऐसा कीड़ा है जो कि इंसान के जिस्म से अपनी ग़िज़ा हासिल करता है, यानी खून जो है उसके लिए एक ग़िज़ा है, एक फूड है। पैरासाइट जो है इंसेक्ट है जो कि इंसान के जिस्म से खून पीता है और उस खून पीने के नतीजे में क्या करता है, वो इंसान को जो है मलेरिया का वायरस जो है वो इंजेक्ट कर देता है और उससे वो बीमार कर देता है। और स्टूडेंट जब खुदा ना खास्ता ये किसी को हो जाता है मलेरिया तो वो कहाँ पर असर करता है, लीवर पर। ये जो आपका लीवर होता है इधर असर करता है और रेड ब्लड सेल पर असर करता है। स्टूडेंट रेड ब्लड सेल पे ये कुछ इस तरह से असर करता है कि ये रेड ब्लड सेल को जो है वो तोड़ना शुरू कर देता है, जिससे क्या होता है आपके जिस्म में जो खून है वो जमने लग जाता है। और सर में जब वो खून जमता है तो आपको सेरिब्रल मलेरिया भी हो जाता है और इस बीमारी की वजह से जिस्म में जो है मुख्तलिफ़ जगहों पर जो है खून जमने लग जाता है। और स्टूडेंट इसका जो सिम्टम है, यानी अगर खुदा ना खास्ता किसी को ये हो जाए तो कैसे पता चलेगा, उसको जो है इंसान को जो है बहुत ज़्यादा बुखार रहेगा और बुखार का जो टेम्परेचर होगा वो ये होगा कि फोर्टी डिग्री सेल्सियस और वन ज़ीरो फोर फ़ारेनहाइट, यानी ये एक यूनिट दिए हुए हैं हमारे पास टेम्परेचर के, तो इस हद तक जो है इंसान को बुखार आएगा और टेम्परेचर होगा। देखिए स्टूडेंट जैसा कि आप जानते हैं एक सौ चार बुखार जो है वो बहुत ज़्यादा होता है और इस बुखार में तो इंसान जो है बहुत ज़्यादा सर्वाइव करता है अपनी ज़िंदगी के लिए। तो स्टूडेंट इस बीमारी की वजह से भी इंसान की जो है वो जान जा सकती है। तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे कि कैसे फैलता है ये और क्या इसके सिम्टम्स है और क्या ये जो है किस किधर असर करता है। अगर स्टूडेंट फिर भी कोई गलती क्यूरी रह गई हो तो आप जो हमें कमेंट सेक्शन में मैसेज कर सकते हैं, इंशाल्लाह हम जो है रिप्लाई करेंगे। तो ठीक है, डेंगू देख लेते हैं कि डेंगू जो है वो किस तरह से फैलता है और क्या इसके सिम्टम्स हैं। तो आप जैसा कि पढ़ चुके हैं थोड़ा बहुत उसी से रिलेट करता होगा। स्टूडेंट डेंगू जो है वो फैलता वो इस तरीके से तरीके से है कि it is transmitted by blood and organ donation. देखिए स्टूडेंट मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ये जो है वो ऑर्गन और ब्लड डोनेशन से भी फैलता है, यानी मच्छर किसी को काट के बीमार कर देता है, फिर अगर वो बीमार शख्स अपना खून किसी को दे या अपना जो है वो ऑर्गन यानी अपने जिस्म का कोई हिस्सा किसी को दे दे तो दूसरा इंसान जो इसको लगाएगा वो भी जो है बीमार हो जाएगा, इस बीमारी में मुब्तला हो जाएगा। और ये बातें जो है वो साइंटिफिकली प्रूफ्ड हैं। जब भी जो है हम ये बात करते हैं कि ऑर्गन डोनेशन और ब्लड डोनेशन से जो है मलेरिया लग सकता है, तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। और जब ये बीमारी हो जाती है तो ये हमारे जिस्म के किस ऑर्गन पे असर करती है और सेल पे क्या असर करती है, यानी कौन से सेल पे असर करती है। तो स्टूडेंट ये जो हमारी स्किन पे असर करती है, यानी जो हमारी स्किन होती है इस पर रैशेज़ पड़ने लग जाते हैं। और भी इस बीमारी के जो है असरात हैं, लेकिन चंद लिखे गए हैं। यहाँ स्किन पर सबसे बड़ी बात जो है जो रैशेज़ पैदा करती है, उसके बाद जो ये वाइट ब्लड सेल पे जो है आपके असर करती है। देखें स्टूडेंट, मलेरिया जो था वो रेड ब्लड सेल पे असर कर रहा था और डेंगू जो है वो वाइट ब्लड सेल पे असर करता है। तो ये भी कुछ इसी तरह का करता है कि वाइट ब्लड सेल को फाड़ना शुरू कर देता है। और स्टूडेंट इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो ये होते हैं कि पेशेंट फील रेस्पिरेटरी डिफ़िकल्टीज़, यानी इंसान जो है वो सांस लेने में मुश्किल महसूस करता है, उसको ऐसा लगता है कि उसको सांस नहीं आ रही है, उसको घुटन हो रही है, उसको ऑक्सीजन की ज़रूरत है। तो जब ये बीमारी खुदा न खास्ता किसी को हो जाए तो उसको जो है ये प्रॉब्लम रहती है कि उसको सांस नहीं आती है। तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आप डेंगू के बारे में समझ गए होंगे कि डेंगू जो है वो किस तरह से फैलता है। ये जो है ऑर्गन की डोनेशन से और ब्लड डोनेशन से भी फैल सकता है। शर्त यह है कि जिस जो बंदा ब्लड दे रहा है या जो इंसान अपना ऑर्गन दे रहा है उसको भी ये बीमारी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई भी अपना ऑर्गन देगा तो उसे लग जाएगी बीमारी, नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि उसे पहले से बीमारी होनी चाहिए फिर इंसान दूसरे इंसान को लगेगी। और स्किन रशेस तो इसमें रहेंगे ही रहेंगे, स्किन रशेस हो जाते हैं, यानी स्किन पे जो है ददोड़े पड़ जाते हैं जो कि लाल लाल कलर के होते हैं। अगर आपकी लैंग्वेज में उसे कुछ और बोला जाता है तो आप जो हमें कमेंट सेक्शन में मैसेज करके बता सकते हैं कि इस स्किन रशेस को आपकी लैंग्वेज में क्या बोला जाता है। और रेस्पिरेटरी डिफ़िकल्टीज़ रहेगी जैसा कि मैंने आपको बताया। तो चलो अब अपना आखिरी देख लेते हैं। आखिरी जो है हमारे पास वो क्या है, चिकनगुनिया। चिकनगुनिया, इसको मैं चिकनगुनिया भी कह रहे होते हैं, लेकिन चिकनगुनिया जो है इसकी प्रोनाउंसिएशन होती है। तो चलें आप पढ़ लेते हैं कि चिकनगुनिया जो है वो किस तरह से फैलता है। It can spread from an infected person to others. देखें स्टूडेंट, ये जो फैलता है वो इस तरह से फैलता है कि एक इन्फेक्टेड पर्सन यानी जिसको पहले से ये बीमारी हो, अगर उसे मच्छर आके काट ले, एक नॉर्मल मच्छर जो है जिसे बीमारी कुछ ना हो, यानी जो कोई किसी पहले से वायरस में मुब्तला ना हो, वो आके किसी आम इंसान को काट ले तो क्या होता है, उस इंसान से वो खून अपने अंदर लेता है, यानी खून जो है वो अपने अंदर पीता है उसका। फिर वही मच्छर जो है वो दूसरे इंसान को जाके काट ले, यानी जिस इंसान को उसने पहले काटा था उसके अंदर जो चिकनगुनिया का वायरस था, तो अब मच्छर में भी ये वायरस आ गया, वो जिस दूसरे इंसान को काटेगा, वो जिस दूसरे इंसान को काटेगा उसको भी ये वायरस मुंतकिल कर देगा, उसको भी बीमार कर देगा। तो ऐसे ये जितने इंसानों को काटेगा उतने इंसानों को बीमार करता चला जाएगा, यानी एक चेन बन जाएगी। तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आप ये समझ गए होंगे। अब देख लेते हैं कि ऑर्गन और सेल पे ये क्या असर करता है, यानी किधर जो है कौन से ऑर्गन और कौन से सेल पे असर करता है। देखिए स्टूडेंट, ये भी जो है वो स्किन पे ही असर करता है, यानी इसमें भी जो है स्किन रैशेस हो जाते हैं। आपने ये बात पढ़ी होगी कि दोनों के स्किन रैशेस जो है वो काफ़ी आइडेंटिकल होते हैं, यानी यकसा होते हैं। जब इन बीमारियों में फ़र्क करने के लिए क्या किया जाता है, लेबॉरेटरी टेस्टिंग कराई जाती है ताकि फ़र्क हो सके। लेकिन ये सेल पे जो है ये मुख्तलिफ सेल पे असर करता है, ये मसल सेल पे असर करता है। तो स्टूडेंट आप जो है ना रेड ब्लड सेल देख सकते हैं, ना वाइट ब्लड सेल खुद से देख सकते हैं इंसान के जिस्म के अंदर घुसकर, ना ही आप मसल सेल देख सकते हैं। ये सब जो है एक लेबोरेटरी टेस्टिंग के थ्रू पता करता है, पता चलाया जाता है कि कौन सी बीमारी हुई है। तो जब ये टेस्टिंग कराई जाती है तो पता चल जाता है कि हाँ इसको ये वाली बीमारी है और इसको इस तरह से दवाई देनी है। तो उम्मीद करता हूँ आप ये समझ रहे होंगे। और इसमें जो सिम्टम है वो क्या है, हेडेक, यानी सर में बहुत दर्द रहता है जो कि आपको काफ़ी मुश्किल में डाल सकता है सर में दर्द होना, जिससे आपको चक्कर आते हैं और अंधेरी आने लग जाती हैं। और वोमिटिंग यानी उल्टियाँ होती हैं, ऐसा लगता है कि आप अपने खाने को जो है रिलीज़ करना चाहते हैं मुंह के ज़रिए से, इसको उल्टी कहते हैं, तो उल्टियाँ होती हैं। और स्किन रशेज़ जो है वो इसमें भी रहते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो स्टूडेंट स्किन रशेज़ जो है वो डेंगू और चिकनगुनिया दोनों में होते हैं। तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। काफ़ी ब्रीफ डिस्कशन दिया है, अगर फिर भी कोई गलती क्यूरी या डिफिकल्टी रह गई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मैसेज कर दीजिएगा। खोल के समझाने का मतलब इसलिए होता है ताकि आपको जो है बात अच्छी तरीके से समझ में आए और प्रैक्टिकल लाइफ में आप इसे जो है अप्लाई कर सकें और किसी को अगर कुछ बताना हो तो बता सकें और सही इन्फॉर्मेशन जो है वो आगे स्प्रेड करें और आगे फैलाएँ। तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आप ये समझ गए होंगे। आखिर में मैं कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपका शेयर करना, सब्सक्राइब करना हमारे लिए एक रिवॉर्ड होता है और ये जो है बहुत छोटा सा काम होता है आपके लिए, सब्सक्राइब करना या शेयर करना। और स्टूडेंट साथ ही साथ मैं आपको ये भी कहूँगा कि अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहें तो कर सकते हैं, कोचिंग से मुतालिक या किसी और टॉपिक से मुतालिक, तो आप व्हाट्सएप नंबर जो है स्क्रीन पर आ रहा होगा। Thanks for watching.